चलिएगा मेरे दोस्त, शुरू करते हैं बिहार एसएससी का सार संग्रह। बीपीएससी बिहार एसएससी करके सार संग्रह स्पार्क का है, जो कि आपका अभी चलेगा 2016 का। तो याद रखिएगा ये जो चलने वाला है सार संग्रह 2016 तक खत्म हो जाएगा। संपूर्ण होंगे जो भी होंगे, संपूर्ण करवाया जा रहा है, याद रखिएगा। उसी तरह 2017, 2018, 2019, 2024 तक का ये चलेगा। जितने भी बुक आएंगे सार संग्रह का वो सारे करवाए जाएंगे, बस आपका सपोर्ट और सब्सक्राइब बना रहा तो। तो चलिए शुरू करते हैं और क्वेश्चन को फटाफट स्पीड के साथ खत्म करते हैं, क्योंकि वन लाइनर वन लाइनर की तरह होनी चाहिए। और जल्द ही एक सीरीज चलने वाला है जिसमें जैसे कि जितने भी राष्ट्रीय आंदोलन किए हैं उनके बारे में जन्म से लेके उनकी मृत्यु तक का डिटेल दिया जाएगा, जो कि आपको सिर्फ वन लाइनर में दिया जाएगा। अगर आप सपोर्ट और सब्सक्राइब करिएगा तो उसे कंटिन्यू करते चलेंगे। चलिए 2016 को ख़त्म करने जा रहे हैं और फास्ट ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो चलिए 2016 को ख़त्म करने से पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर, कौन सी एक समिति ने नागरिकों के मूल कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में सम्मिलित करने की अनुशंसा की थी? तो स्वर्ण सिंह समिति का नाम आता है। इसमें क्या किया गया था, उन्नीस सौ छियालीस छिहत्तर में जो है मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था, इसकी चर्चा की गई थी। किस समिति के तहत? तो स्वर्ण सिंह समिति के तहत। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछेगा। आगे सवाल पूछेगा, the team the team drum किस नोबेल पुरस्कार विजेता की कृति है? तो गुंटर ग्रास की है, जो कि नोबेल पुरस्कार इनको मिला था, याद रखेंगे, जो कि गुंटर ग्राम को मिला था, the team drum की जो है पुस्तक पे मिला था। आगे है, देशांतर में कौन सी रेखा भारत की प्रमाणिक यमुनोत्तर रेखा है? तो साढ़े बिरासी डिग्री ईस्ट की बात करता है, मतलब पूर्व की बात करता है, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि भारत में ब्रांड गेज में दो रेल पटरियों के बीच की मानक दूरी क्या होती है? तो one point one, one point six seven six metre होते हैं, one point six seven six metre होते हैं, याद रखिएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्नाटक के श्रवण बलगोला की बात करते हैं। बलगोला में अवस्थित जो है गुमतेश्वर की मूर्ति एक प्रमुख जैन धर्म स्थल है। इस मूर्ति की ऊंचाई कितनी होती है? तो 57 फीट होती है, याद रखिएगा। इस समय अगर श्रवण बलगोला की बात करते हैं तो इस समय आप चर्चित है, ये मौर्य समय से ही चर्चित है, क्योंकि इस समय जो है मौर्य भी यहाँ अपना क्या है जैन धर्म को अपनाया था, उसी समय अपना प्राण भी श्रवण बलगोला में ही त्यागा था चंद्रगुप्त मौर्य, याद रखिएगा। चौदहवें वित्तीय आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा बी why we Reddy थे, याद रखेंगे। Y V Y we Reddy का नाम आता है, याद रखेंगे। चलेंगे आगे सवाल है कि भारत उपमहाद्वीप का सातवां सबसे पुराना विश्वविद्यालय जो है पटना विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? तो 1917 में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है, 1917 में हुआ था। उच्च न्यायालय की बात करेगा तो 1916 की बात करेंगे, याद रखिएगा। तो याद रखेंगे भारतीय उपमहाद्वीप का सातवां सबसे पुराना विश्वविद्यालय पटना जो है विश्व विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ था? तो याद रखिएगा वो है 1917 में हुआ था। आगे चलेंगे, the passage to India किनके द्वारा रचित है? तो याद रखिएगा ई एम फास्टर के द्वारा रचित की गई है, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि अमंग the wheelers India अ मिलियन म्यूटिन म्यूनिटीज तथा एन एरिया ऑफ डार्कनेस पुस्तक के लेखक कौन है? बी एस नायपाल का नाम आता है। बी एस नायपाल का नाम आता है। ये बुक बहुत लंबा था, ये क्वेश्चन पूछा था, इसलिए ध्यान रखिएगा। कोई भी अगर विदेशी इंग्लिश हो या इंग्लिश में लिखा गया हो तो आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये बुक, बुक से पूछा जा रहा है अगर इंडियन लिखे हैं तो। National mineral development corporation of India के हीरे की खान कहाँ है? तो पन्ना है। हीरे की खान पन्ना, पन्ना कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, जो कि फेमस है हीरे के लिए। आप जस्ट अगर मेरा इंडियन ज्योग्राफी देखोगे तो इसमें क्वेश्चन था। तो national mineral development corporation of India जो है कहाँ है? तो याद रखिए किसके लिए फेमस है? तो हीरे के, हीरे में कौन से पन्ने के खान के लिए फेमस है, याद रखिएगा, जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है। आगे सवाल है फिल्म, फिल्म पाथेर पंचाली किनके द्वारा निर्देशित है? तो सत्यजीत रे के द्वारा जो है निर्देशित किया गया था, याद रखिएगा पाथेर पंचाली याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाते हैं? 21 जून को मनाते हैं, आप जानते हैं। सूर्यो-, सूर्योदय सबसे पहले कहाँ होता है? तो आप जानते हैं टोक्यो जापान में, जापान में होता है सबसे पहले। तो सूर्योदय सबसे पहले अगर पूछे कहाँ होता है तो टोक्यो जापान में होता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है 35वें राष्ट्रीय खेल जिसका प्रतीक चिन्ह जो है ग्रेट ऑर्नियर व्हील था, कहाँ आयोजित किया गया है? तो याद रखिएगा केरल में। और नियल की बात करें और नियल महोत्सव की बात करेंगे तो नागालैंड चले जाएंगे, और ग्रेट और नियर और नियल बिल की बात करेंगे तो हम चले जाएंगे केरल में, क्योंकि 35वें राष्ट्रीय खेल हुआ था जिसका प्रतीक चिन्ह ग्रेट और ऑर्नी वेल था, याद रखेंगे। मशहूर पेंटिंग, मशहूर पेंटर ऐसे कहते हैं, पेंटिंग हंस द-, दमंती, हंस दमयंती का चित्रकला जो है चित्रकार कौन थे? तो याद रखिएगा राजीव वर्मा थे, याद रखिएगा राजीव वर्मा जो थे वो क्या थे? चित्रकार थे, जो कि ये मशहूर पेंटिंग किए थे हंस दमयंती का, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है मैला आंचल पुस्तक के रचयिता कौन है? तो फणीश्वर नाथ रेणु। बिहार एसएससी अगर पढ़ रहे हैं तो पंचायत याद करके जाइए, ग्र-, मतलब पंचायत, पंचवर्षीय और पुस्तक के नाम, जो उस पर हम एक वीडियो बना देंगे जो कि सारे पुस्तक का खत्म कर देंगे, ठीक है। टाइगर वुड किस ले जो है खेल से संबंधित है? तो गोल्फ से खेल से संबंधित है, याद रखिएगा। आगे सवाल है यदि राष्ट्रपति एवं उप-, उपराष्ट्रपति अक्षम अथवा उनकी मृत्यु कार्यकाल में हो जाती है तो कार्यकारी राष्ट्रपति कौन होंगे? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होंगे, ये ध्यान रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होंगे, ये जरूर ध्यान रखेंगे। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है बोका हर्म, बोको हर्म बोलते हैं क्या है? तो याद रखिएगा नाइजीरिया का एक आतंकवादी संगठन है बोको हर्म। बोको हर्म अगर आपसे पूछेगा तो बताइएगा नाइजीरिया का एक आतंकवादी संगठन है, ये ध्यान रखिएगा। मरणोपरांत अगर प्रथम भारत रत्न किन्हें दिया गया तो लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया है, याद रखिएगा। मरणोपरांत अगर पूछा जाए आपसे कि किसे दिया गया था तो लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया था प्रथम भारत रत्न, याद रखेंगे।
जल्लीकट्टू साँड़ों की लड़ाई जो होती है किस राज्य में से संबंधित है? तमिलनाडु से। तो जल्लीकट्टू अगर आपसे पूछे कि किस जगह किस राज्य से संबंधित है, तमिलनाडु से संबंधित है। और जल्लीकट्टू की अगर बात करते हैं हम लोग, जल्लीकट्टू की बात करें तो साँड़ों की लड़ाई है। जल्लीकट्टू एक मूवी भी बनी थी, आप जानते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नर्मदा और सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक से निकलती है, यह ध्यान रखिएगा। तो नर्मदा और सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक से निकलती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा स्थान जो है ब्रह्म ब्रह्मा के मंदिर तथा पशुओं के मेले के लिए प्रसिद्ध है? तो पुष्कर मेला जो है ब्रह्मा ब्रह्म जो ब्रह्मा जो हैं उनकी पूजा होती है। एक ही मात्र जगह है जो कि राजस्थान में है, जो कि पुष्कर में होता है। और पशु मेला भी वहाँ भी लगता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है भारत का पहला ऑर्गेनिक राज्य कौन सा है? तो सिक्किम है, याद रखिएगा। तो भारत का पहला ऑर्गेनिक राज्य कौन सा है? तो याद रखिएगा सिक्किम है, ये ध्यान रखेंगे। युद्धग्रस्त क्षेत्रों से खनन कर राजद्रोही गतिविधियों के लिए बेचे जाने वाले हीरे किस नाम से जाने जाते हैं? ब्लड डायमंड के नाम से जानते हैं, ब्लड डायमंड के नाम से जानते हैं, जो कि बेचे जाते हैं राजद्रोही गतिविधियों से, याद रखिएगा। शराबबंदी संविधान किस धारा से निर्देश, निर्देशित है? तो याद रखिएगा धारा 47 के तहत निर्देशित है। तो शराबबंदी की अगर बात करें संविधान में धारा 47 की चर्चा होती है। भूस्थिर उपग्रह किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूरब की ओर घूमेगी। जब भी जो भी ग्रह अगर भू अस्थिर है तो याद रखिएगा पश्चिम से पूरब की ओर घूमेगी, पूरब से पश्चिम दो ही घूमते हैं, आप जानते हैं, तो पश्चिम से पूरब ही घूमेगा, याद रखिएगा। आगे सवाल है the old man the sea, ठीक है, the old man and the sea नामक संक्षिप्त नोवेल उपन्यास जो है के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा अर्नेस्ट हेमिंगवे, अर्नेस्ट हेमिंगवे हैं, याद रखिएगा अर्नेस्ट हेमिंगवे का नाम आता है, याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है राज्यों में संवैधानिक तंत्र के असफल होने की जो है स्थिति में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान किया गया है? तो आर्टिकल 356 में किया गया है, 356 में किया गया है। अगर मान लीजिए अगर संवैधानिक तंत्र के असफल हो जाए, संवैधानिक रूप से असफल हो जाए, राष्ट्रपति शासन का प्रावधान की बात करेंगे तो आर्टिकल 356 की बात करेंगे। नोबेल पुरस्कार जो है किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो स्वीडन के द्वारा दिया जाता है। तो याद रखिए नोबेल पुरस्कार किस देश के द्वारा दिए जाते हैं? तो स्वीडन के द्वारा दिए जाते हैं, याद रखिएगा। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय एक्ट 1915 से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना प्रस्त हुई है, इसके जो है संस्थापक कौन थे? तो पंडित मदन मोहन मालवीय थे, याद रखिएगा। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय एक्ट 1915 से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना जो है की गई थी, इसके संस्थापक कौन है पूछता है तो पंडित मदन मोहन मालवीय का नाम आता है, याद रखिएगा।
हरा सूचांक, हरा सूचांक किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो विश्व बैंक द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा। तो हरा सूचांक की अगर बात करें तो किसके द्वारा विकसित करेंगे? तो हम विश्व बैंक द्वारा विकसित करेंगे, याद रखिएगा। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार अगर पूछे जाए तो बेनेगल नरसिंह राव हैं, याद रखिएगा। तो बेनेगल नरसिंह राव जो हैं वो क्या हैं? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार माने जाते हैं, याद रखिएगा। पेनिसिलिन, पेनिसिलिन की खोज किसके, किसने या किसने की थी बताइएगा। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम आता है, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछेगा पेनिसिलिन की खोज किसने की थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। एक बात बता, मैं बता दूं कि अगर जो मैं वन लाइनर जो शॉर्ट वीडियो देता हूं ज़रूर से ज़रूर आप लोग देख के जाइएगा, क्योंकि उसमें सारे क्वेश्चन वही दिए गए हैं जो प्रीवियस ईयर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। जैसे विटामिन से मैंने दिया है, विटामिन का संस्थापक कौन है, विटामिन का जो है खोज कौन किया है, कब किया गया है, ये सारे मैं वन लाइनर में बना रहा हूँ। अभी भी जस्ट मैंने वीडियो डाला है, आप जाके देख सकते हैं शॉर्ट वीडियो को। आगे सवाल है, अनुवांशिक के जनक वैज्ञानिक कौन है? तो अनुवांशिक के जनक पूछा जाता है या वैज्ञानिक पूछे जाते हैं तो ग्रेग मेंडल जो कि मटर पे किए थे, याद रखिएगा, इन्हें जनक बोला जाता है अनुवांशिका जेनेटिका, याद रखेंगे। एक कार्बन क्रेडिट किसके तुल्य हैं, समतुल्य हैं? तो याद रखिए एक हज़ार किग्रा सी ओ टू के समतुल्य होते हैं, याद रखिएगा। तो एक कार्बनिक क्रेडिट किसके समतुल्य हैं? तो एक हज़ार किग्रा सी ओ टू के जो हैं, ठीक है। अब चलिए आगे सवाल है कि कौन सा तत्व जो है सोलर सेल में उपयोग किया जाता है? तो सिलिकॉन जो है सोलर सेल में उपयोग किया जाता है। तो कौन सा तत्व जो है सोलर सेल में उपयोग में किया जाता है? तो याद रखिएगा सिलिकॉन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक बल्ब जो है में फिलामेंट किसके बने होते हैं? टंगस्टन के बने होते हैं। अगर मेरा वीडियो जो इंडियन ज्योग्राफी का देखे होंगे तो याद रखिएगा टंगस्टन जो है सबसे ज़्यादा उत्पादित करने वाला राज्य कौन है? भारत का राजस्थान है। ये सब क्वेश्चन बनता है और जो कि मैं पढ़ा चुका हूँ। अगर बिहार एसएससी भी तैयारी करना चाहते हैं, अगर इंडियन ज्योग्राफी देखना चाहते हैं तो देख लीजिएगा। ऐसे वो एग्जाम की तैयारी तो करवा ही रहा हूँ जो कि आप देख सकते हैं, याद रखिएगा। इलेक्ट्रिक बल्ब में जो फिलामेंट होते हैं वो टंगस्टन के होते हैं, आप जानते हैं। मीना माता जो है व्याधि एक बीमारी है का मुख्य कारण क्या होता है? तो पारद विषात्मक होता है। विषा विषात्मक मतलब पारद, पारद मतलब शीशे के रूप से फैलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि कार की बैक्टीरिया में किसका इस्तेमाल होता है? तो याद रखिएगा सल्फ्यूरिक एसिड पर। साइंस का भी मॉक टेस्ट लाने वाला हूँ, ऑनलाइन लाने वाला हूँ, जो कि एग्जाम में आने वाला है वही आएगा, याद रखिएगा, ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाएगा उसमें, याद रखेंगे। तो याद रखिएगा सल्फ्यूरिक एसिड जो है कार की बैटरी में जो है इस्तेमाल करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, गाय की गर्भवती जो है कितने दिन में होती है या कितनी होती है? तो याद रखिएगा दो सौ चौहत्तर से दो सौ अस्सी दिन में हो जाता है गाय का गर्भवती या होना हो मतलब होना होता है तो हो जाता है।
अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होते हैं? तो नाइट्रेट ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होते हैं, याद रखिएगा। तो अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होते हैं? तो नाइट्रेट ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होते हैं, याद रखिएगा। आगे सवाल है, पित्तल एक मिश्र धातु है जिसके अव्यय क्या है? तो तांबा और जस्ता है, याद रखिएगा। तो पित्तल एक मिश्र धातु है जिसके अव्यय क्या है? तांबा और जस्ता है, याद रखेंगे। गन पाउडर किसका मिश्रण से बना होता है? तो गन पाउडर जो है चारकोल, सल्फर और पोटेशियम नाइट्रेट्स के बने होते हैं। तो याद रखिए, चारकोल, सल्फर और पोटेशियम नाइट्रेट के बने होते हैं गन पाउडर, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहा का शुद्ध रूप क्या है? तो पीतवा लोहा है, याद रखिएगा। तो याद रखेंगे लोहा का शुद्ध जो है रूप क्या है? तो पिटवा लोहा है, याद रखिएगा। आपका बनेगा साबुन किसका साल्ट है? तो याद रखिएगा स्टेरिक अम्ल का है, याद रखेंगे। किसका है? स्टेरिक अम्ल का है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन जितने भी 16 का होंगे एकदम ख़त्म कर दिया जाएगा, जो कि देखिए इतना लंबा, मतलब 16 में जितना पेपर हुआ है सारा मैं करवा रहा हूँ, जो कि आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ तक है सीमा, यहाँ तक है। तो 2017 जब तक नहीं आ जाए जब तक हम ख़त्म करेंगे, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, देखिए जहाँ से हुआ था उसके बाद से चलिए, क्लोरोफिल एवं हीमोग्लोबिन, क्लोरोफिल और या हीमोग्लोबिन बोलिए या एवं हीमोग्लोबिन बोलिए, में क्रमशः क्या युक्त होते हैं? तो एम जी एफ ई। तो क्लोरोफिल में क्या होते हैं? एम जी होते हैं, हीमोग्लोबिन में एफ ई होते हैं, याद रखिएगा। चलेगा क्वेश्चन आगे देखिए, कौन सा गहराई गहरा जमुनई यौगिक पदार्थ है जो एंटीसेप्टिक एवं डिन डिश, याद रखिएगा यहाँ पर थोड़ा सा तोड़ के पढ़िएगा नहीं तो गड़बड़ हो जाता है, डि, डिश पढ़िएगा, इन्फेक्टेंट बोलिएगा, डिसइंफेक्टेंट जो होते हैं एंटीसेप्टिक जो होते हैं की तरह उपयोग होता है। तो याद रखिए पोटेशियम परामैग्नेट की तरह उपयोग होता है, याद रखिएगा। आगे सवाल नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने हेतु किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है, याद रखिएगा। तो ये सब जो है हाइड्रोजन गैस का उपयोग करते हैं हम लोग, याद रखेंगे। कोला पेय में कौन सी औषधि पाई जाती है? तो कैफीन, कैफीन जो है पाई जाती है, याद रखिएगा, कोला पेय में, याद रखेंगे। याद रखिएगा यहाँ पे दुधारू पशुओं में कैल्शियम की कमी के कारण जो है कारण क्या होता है? तो मिल्क फीवर होता है, याद रखिएगा। अगर दुधारू पशु में अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो आप याद रखिएगा मिल्क फीवर हो जाते हैं, मिल्क बुखार हो जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल है ओजोन बायोस्फीयर को किससे बचाती है? तो याद रखिएगा अल्ट्रा वायलेट किरणों से बचाई जाती है, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं हम लोग तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए कि भारत का संविधान कब अपनाया गया, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था, याद रखिएगा। और लागू पूर्णतः हो गए थे 26 जनवरी 1950 को, है ना, याद रखेंगे। ये क्वेश्चन जो देख रहे हैं सी एस बी एस, ये भी बिहार एस एस सी सार संग्रह के समय में जब एग्जाम हुआ था उसी समय ये भी पेपर हुआ था, इसलिए ये पूछा जा रहा है, याद रखिएगा। तो सारे प्रीवियस ईयर जो है क्लियर हो रहा है। भारतीय राजनीतिक में कार्यपालिका जो है किसके अधीनस्थ होते हैं, तो विधायिका के अधीनस्थ होता है कार्यपालिका, ये याद रखिएगा। आगे सवाल आपसे पूछेगा कि भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस वर्ष सम्मिलित किया गया था, तो मौलिक कर्तव्य की बात करें तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, फोर्टी टूवां संविधान संशोधन याद रखिएगा, फोर्टी टूवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मौलिक कर्तव्य की बात होगी, मूल कर्तव्य की बात होगी तो उन्नीस सौ छिहत्तर याद रखिएगा। ये दूसरा बार ये क्वेश्चन पूछ रहा है, बस घुमा के पूछा है, याद रखिएगा। बिहार एसएससी में ये क्वेश्चन आप देख रहे होंगे 2016 में ही ऊपर की सबसे पहले क्वेश्चन ये था घुमाया हुआ। ब्रजयान संप्रदाय किस धर्म का है, तो याद रखिएगा बौद्ध धर्म का है। ब्रजयान अगर पूछे तो बौद्ध धर्म से संबंधित है। गालिब कौन थे, तो गालिब एक कवि थे, आप जानते हैं, गालिब जी का नाम सुने होंगे। हेंगशांग की बात करते हैं, हेंगशांग ने किसके शासनकाल में भारत यात्रा किया था, तो हेंगशांग ह से हेंगशांग, ह से हर्षवर्धन को याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, नर्मदा नदी की अगर बात करें, नर्मदा नदी का उद्भव जो है कहाँ से हुआ था, तो अमरकंटक से हुआ है, याद रखिएगा। अमरकंटक से सोन नदी का भी हुआ है, याद रखेंगे। महानदी का भी बोला जाता है कि अमरकंटक से ही हुआ है, याद रखिएगा। नाथुला पास दर्रा किस राज्य में स्थित है, तो सिक्किम में स्थित है, याद रखिएगा। नाथुला पा जो है, नाथुला पास जो दर्रा होता है, जो मैंने दर्रा स्पेशल पढ़ाया भारत का, भारत का ज्योग्राफी में, तो याद रखिएगा सिक्किम में होता है, याद रखिएगा। डल झील की बात करें तो डल झील जम्मू कश्मीर से संबंधित है, जो कि डल झील कहाँ है, तो याद रखिएगा श्रीनगर में, श्रीनगर मतलब जम्मू कश्मीर है ना, अब जानते हैं। आगे सवाल बनता है कि किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है, तो जयपुर को हम लोग गुलाबी शहर के नाम से जानते हैं। सोचिए 2016 में इस क्वेश्चन को कितना घुमाया है और इस चीज़ को हम लोग ध्यान नहीं देते कि अब ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछते, कुछ भी पूछ सकता है, इसका कोई सीमा नहीं है। आगे सवाल बनता है कि किस शहर में गुलाबी शहर, मतलब किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से जानते हैं, तो जयपुर को जानते हैं। तो याद रखिएगा गुलाबी शहर को अगर हम किस नाम से जानते हैं तो जयपुर के नाम से जानते हैं, जो कि मैंने बताया था कि आप जानते हैं कि ये सारे क्वेश्चन इजी समझ के मत छोड़िएगा। 16 में पूछा हुआ प्रश्न है तो इजी मत समझिएगा किसी भी पेपर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सिंधु सभ्यता के किस स्थल को या किस स्थल में गोदी मतलब डाक यार्ड जो है होने का प्रमाण मिला है। गोदी कहिए या डाक यार्ड कहिए, जिसे हम कहते हैं बंदरगाह, उसे कहते हैं लोथल। याद रखिएगा लोथल में एक ऐसा बंदरगाह ही सिर्फ है, लोथल में ही बंदरगाह मिला था सिंधु घाटी सभ्यता का, जिसे डाक यार्ड कहिए, गोदी कहिए, बंदरगाह का ही नाम है, याद रखेंगे।
आगे सवाल पूछता है कि मान्यता के अनुसार, मान्यता के अनुसार महाभारत की लड़ाई कुरुक्षेत्र में कितने दिन की हुई थी? ये सवाल आपसे पूछेगा और हमेशा पूछेगा, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, 18 दिन हुआ था। ये इजी क्वेश्चन है, लेकिन 2016 में पूछा हुआ प्रश्न है। तो सोच रहे हैं कि 2016 में पूछ रहा है तो 2024-25 में पूछ रहा है तो कोई बड़ी बात है नहीं, याद रखेंगे। योग दर्शन की बात करें, योग दर्शन के संस्थापक अगर आपसे पूछे तो पतंजलि बता दीजिएगा, क्योंकि योग से संबंधित हैं पतंजलि, याद रखिएगा। और योग दिवस कब मनाते हैं? इक्कीस जून को, आप जानते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो उत्तर बिहार का प्राचीन नाम क्या है? तो याद रखिएगा बज्जी। अगर 16 महाजनपद का वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, 16 महाजनपदों का वीडियो मैं दे चुका हूं और बहुत ही आसानी से आप याद कर सकते हैं। तो उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या है? तो बज्जी है, याद रखिएगा। द्वितीय बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? तो याद रखिएगा वैशाली में हुआ था, याद रखेंगे। तो द्वितीय बौद्ध परिषद क्या अगर बात करें कहाँ आयोजित हुआ था? तो वैशाली में हुआ था, याद रखिएगा। चौसा की लड़ाई में शेरशाह ने किसको हराया था? तो याद रखिएगा हुमायूं को हरा दिया था। आप जानते हैं चौसा की लड़ाई में शेरशाह को, शेरशाह जो है कोई जो है शेरशाह से कोई युद्ध जीता ही नहीं था हुमायूं, ये आप याद रखिएगा। नाना साहेब, नाना साहेब के रूप में कौन सा पेशवा जो है लोकप्रिय हुए थे? तो बालाजी जो है बालाजी बाजीराव का नाम आता है कि जो कि नाना साहेब से फेमस हुए थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ब्रिटिश जनरल ने पोर्टल पोट्रो, याद रखिए पोर्टो नोवो में हैदर अली को हराया था? तो याद रखिएगा वो था, वैसे पाटल ब्लो होना चाहिए था, पोर्टो नोवो हो गया है, हैदर अली को हराया था तो याद रखिएगा सर आयर कूट ने हराया था, याद रखिएगा नोवो में हराया था, याद रखिएगा। नोवो से ज्यादा क्वेश्चन पूछता है, याद रखिएगा। ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त जो है भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, याद रखिएगा। ये पूछता है कि ब्रिटिश सम्राट के अधीन जो है, ब्रिटिश सम्राट से अधीन मतलब ब्रिटिश के काम कर रहा था, जो कि भारत का प्रथम वायसराय कौन बना था? लॉर्ड कैनिंग बना था, याद रखिएगा। ब्रिटिश शासनकाल में भारतीय गरीब और अर्थव्यवस्था पर दादा भाई नौरोजी द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? तो याद रखिएगा उसी समय हुआ था जब अंग्रेज का शासन था, तो भारत के द्वारा लिखा गया था गरीबी, गरीबी और अर्थशास्त्र का जो है पुस्तक का नाम जो है poverty and un British rule in India लिखा हुआ पुस्तक है इनका, दादा भाई नौरोजी का, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि पुस्तक माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के लेखक कौन है? महात्मा गांधी जी। ये क्वेश्चन एक बार नहीं पूछा है, हम मैं चैलेंज कर सकता हूँ 500 बार क्वेश्चन पूछ चुके हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो याद रखेंगे इस क्वेश्चन को, वो भी 16 में पूछ रहा है तो 16, 16, 17, 18, 19, 20, 25, 26 कभी पूछ सकता है, है ना। आगे सवाल है पृथ्वी के कुल सतह क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत भाग जो है जलमंडल मतलब हाइड्रोस्फीयर में शामिल है? तो आप जानते हैं सत्तर प्रतिशत तो हमारा भारत मतलब क्षेत्र जो है पृथ्वी का वो हमारा सत्तर प्रतिशत जल है, इसलिए हाइड्रोस्फीयर से फैला हुआ है, जलमंडल से फैला हुआ है। आगे सवाल है कि विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? तो आप जानते हैं प्रशांत महासागर है, वो जो कि हम लोग जानते हैं। अपनी धुरी पर पृथ्वी के घूर्णन मतलब स्विंग जो करते हैं, याद रखिए की दिशा क्या होती है? पश्चिम से पूरब होता है, तभी तो पूरब में सूरज उगता है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। पृथ्वी और शुक्र को जुड़वा बहन कहा जाता है, याद रखिएगा। दिशा लेकिन अलग-अलग दोनों के होते हैं, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, वायुमंडल की कौन सी परत जो है बड़े जेट विमानों के लिए आदर्श उड़ान परिस्थिति में पारिस्थितिकों की हालत प्रदान करती है? तो याद रखिएगा स्ट्रेटोस्फीयर, जिसे समताप मंडल कहते हैं। किसे कहते हैं? याद रखिए, जैसे आदर्श उड़ान मतलब कहने का मतलब है वायुमंडल में कौन सा ऐसा वायुमंडल परत है जिसमें जेट उड़ाए जाते हैं, मतलब विमान उड़ाए जाते हैं, जहाज उड़ाए जाते हैं, वो, वो बताइएगा, उसकी पारिस्थितिक हालत बताइएगा कौन सी है, तो स्ट्रेटोस्फीयर, जिसे हिंदी में समताप मंडल कहते हैं, जो कि मैंने पढ़ाया है। दुधवा नेशनल पार्क जो है कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में है, जो कि हमारा अगर राष्ट्रीय उद्यान देखे होंगे ना तो आप हंड्रेड परसेंट इसे भी देख के आपको लग रहा होगा कि हाँ क्वेश्चन है। 2016 में भी पूछा हुआ क्वेश्चन जो कि मैं पढ़ा चुका हूँ इंडियन ज्योग्राफी में। याद रखिएगा कौन सा ग्रह जो है आकार और द्रव्यमान के मामले में पृथ्वी के लगभग समान है? तो याद रखिएगा शुक्र जो है, जो है शुक्र को ही वेनस कहते हैं, जो कि पृथ्वी के समान है, जिसे जुड़वा बहन भी कहा जाता है, याद रखेंगे। राज्यसभा के सदस्य बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तो 30 वर्ष है, याद रखिएगा। राज्यसभा का, लोकसभा का 25। भारतीय कानून के अनुसार किस उम्र के अपराधी को किशोर के रूप में परिभाषित किया जा, किया जाता है? तो 18 वर्ष से कम लोग को किशोर से कम किया जाता है। 18 वर्ष के हो गए तो आप किशोर अवस्था में आ जाते हैं। स्वेज नहर भूमध्य सागर को किससे जोड़ती है? तो लाल सागर से जोड़ती है। स्वेज नहर को अगर पूछे कि स्वेज नहर जो है भूमध्य सागर को किससे जोड़ती है, तो लाल सागर से जोड़ती है, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि समू समुराई योद्धा जो है वर्ग किस देश के हैं? तो याद रखिए जापान के हैं। समुराई योद्धा जो है आपको मिलेंगे जापान में। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में अगर बात करें तो भारत की भाषा की बात होती है, जिसमें 22 भाषा जोड़े गए हैं, आप ध्यान रखिएगा। आगे सवाल है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है। याद रखिए 1976 की बात करता है, 1976 की बात करता है, याद रखिएगा उन्नीस सौ छिहत्तर की बात करता है, इसमें चर्चा करता है। आगे सवाल है, मशरूम जो है कुकुरमुत्ता कहते हैं, जिसका किसका उदाहरण है? तो कवक का उदाहरण है, फंग, फंगी है, याद रखिएगा, ठीक है, फंगस है, याद रखेंगे। आगे सवाल है नेफ्रो, नेफ्रोलॉजी किसका अध्ययन है? तो गुर्दा, गुर्दा मतलब किडनी का अध्ययन है, याद रखिएगा। किडनी का वृक्क का अध्ययन है, याद रखिएगा। वृक्क भी किडनी को ही कहा जाता है, याद रखिएगा। गुर्दा भी किडनी को कहते हैं। और नेफ्रोलॉजी अगर पूछे तो याद रखिएगा गुर्दा। इसी में एक चेंज क्वेश्चन पूछते हैं, अलग ढंग से पूछते हैं, नेफा किसको कहा जाता है, कौन से राज्य को कहा जाता है? तो आप जानते हैं अरुणाचल प्रदेश को। ऐसे ही क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। आगे सवाल है किस की कमी के कारण बच्चों में रिकेट्स हो जाते हैं? तो विटामिन डी की कमी से हो जाते हैं। और विटामिन डी की खोज किसने किया था? फंक ने किया था, याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन भी मैंने शॉर्ट वीडियो में करवा रहा हूँ, जो कि मैंने teligram पे इसे भेज दिया था। जितने भी शॉर्ट वीडियो ऑनलाइन बनाता हूँ उसका मैंने जो भी तैयार करता हूँ पीडीएफ, वो आपको हम भेज देते हैं। याद रखिएगा। मानव पित्त जिसे विल कहते हैं, मानव पित्त जो एक पीले पीले हरे रंग का तरल है, इसकी प्राकृतिक गैस होती है तो अम्लीय होती है, याद रखिएगा। इसका अम्लीय होगा, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, एम्पियर किसकी एक इकाई है? तो विद्युत धारा का जो है क्या बोलते हैं, इकाई है। एक परमाणु के नाभिकीय मतलब न्यूक्लियस में क्या सम्मिलित होते हैं? तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो है सम्मिलित होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ये भी क्वेश्चन पूछता है। आगे सवाल है न्यूटन, न्यूटन के प्रथम गति नियम और किस नियम से जो है जाना जाता है? तो न्यूटन के प्रथम नियम को जड़त्व के नियम से जानते हैं। इतना इजी क्वेश्चन को ऐसे घुमाया जैसे दिमाग को बाउंस कर दे, है ना। हेमेटाइट क्या है? हेमेटाइट किसका अयस्क है? तो लोहे का। जो अगर मेरा इंडियन ज्योग्राफी का खनिज का देखेंगे ना, वो हंड्रेड परसेंट इसे टिक लगा के आ जाएंगे। आगे चलिएगा, हास्य गैस क्या है बताइएगा। हास्य गैस क्या है? तो हास्य गैस एक लाफिंग गैस है। लाफिंग गैस के रूप में किसे जाना जाता है? नाइट्रेट ऑक्साइड को, जिसे एन टू ओ के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है चिल्ली शीरा, चिल्ली शीरा जो है किसका सामान्य नाम है? तो सोडियम नाइट्रेट का सामान्य नाम है, याद रखेंगे। आगे सवाल है अत्यधिक किण्वन से आप क्या समझते हैं? यह अपशिष्ट जल में ईंधन के रूप में हाइड्रोजन उत्पन्न करने की पद्धति को कहते हैं, याद रखिएगा। इंटरनेट में किस टाइप के सूचन का प्रयोग किया जाता है? तो पैकेट का किया जाता है। कंकाल की मांसपेशियां की अनुमानित संख्या कितनी है? सात सौ है। पारिस्थितिक तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की है? तो ए जी टेंसेल ने की थी, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है कोशिका की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट हुक ने किया है, याद रखिएगा। ये सब सवाल पूछता है। आगे सवाल पूछेगा पेनिसिलिन के जैव प्रतिरोधी गुना गुणधर्मों की खोज किसने की? सोचिए, अब बताइए, एक में आप इसी पेपर में सोलह में जो हम मैं पढ़ा रहा हूँ उसी में क्वेश्चन क्या पूछा था? पेनिसिलिन की खोज कौन किया? तो फ्लेमिंग लिख दिया था, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे, याद रखिएगा। ये पूरा नाम हो गया अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ऐसे शॉर्ट फॉर्म में फ्लेमिंग था। तो पेनिसिलिन का इतना बड़ा जो क्वेश्चन घुमाया गुणधर्म, सोचिए कंफ्यूज किया है कि नहीं, लेकिन अगर जिसे याद है वो टिक लगा दिया होगा। याद रखेंगे हाइड्रोफोबिया रोग जो है किससे संबंधित है? तो रेबीज से। हाइड्रोफोबिया, अब कुत्ता काटेगा तो रेबीज होगा, तो हाइड्रोफोबिया हो जाएगा ना, पानी से डरते रहिएगा आप लोग, है ना। <laughs> मतलब हम लोग जो भी कुत्ता काटता है उसे ये अपने आप पे नहीं लेंगे, याद रखिएगा। ये पढ़ाने के पॉइंट ऑफ व्यू से अपना जो है बोल देता हूँ, ठीक है, इसके लिए सॉरी अगर बुरा जिन्हें लगा होगा। मतलब हमें या किसी को रेबीज हो जाता है या काट लेता है तो क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिया हो जाता है, डर हो जाता है, है ना, पानी से डरते हैं जिसको काटता है। घेंगा रोग किसकी कमी से होती है? तो आयोडीन की कमी से होती है, तो इसलिए टीका लगवाया जाता है जल्दी जल्दी, है ना, कुत्ता काटे तुरंत सुई लगवा लीजिए। अस्थि सु सुपूर्णता बीमारी जो है किसकी कमी के कारण होती है? तो कैल्शियम के कारण हो जाता है। अब देखिए प्रोटीन की कमी से होने वाला क्वाशियो, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा अलग करना पड़ेगा, क्वाशियो कौर होता है, क्या होता है? कौर होता है। बीमारी की कमी से होता है तो प्रोटीन का होता है, याद रखिएगा। टाइटन, टाइटन जो है किस ग्रह का उपग्रह है? तो याद रखिएगा शनि ग्रह का है, याद रखेंगे। वोल्ट मापी यंत्र का उपयोग जो है किसे मापने के लिए किया जाता है? विभवांतर को मापने के लिए जाता है, किया जाता है, विभवांतर को मापने के लिए, याद रखिएगा। आगे सवाल है, चलिए आप चलते हैं बीपीएससी जो कि हुआ था एग्जाम उसका भी चलते हैं। दक्कन एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक थे। तो दक्कन जो है, दक्कन कहिए या दक्कन कहिए, एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की अगर बात करें तो बाल गंगाधर तिलक को याद करेंगे। अर्थशास्त्र के हस्तलिखित प्रति जो है की खोज किसने की थी? तो साम शास्त्री ने की थी, याद रखिएगा। हस्तलिखित प्रति को प्रति होता है उसकी खोज कौन किया था? तो साम शास्त्री किए थे। प्रसिद्ध ग्रंथ जो है मुद्रा राक्षस के लेखक कौन थे? तो विशाखा दत्त का नाम आता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है प्रथम बौद्ध परिषद को किसके द्वारा बुलाया गया था? तो याद रखिएगा अजातशत्रु द्वारा, जो कि प्रथम बौद्ध संगीति हुआ था, जो कि राजगृह में हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा। कौन सा पुरातात्विक स्थल जो है मौर्य राज प्रसाद से संबंधित है? तो कुम्हार, कुम्हरार, जो कि पटना में है, आप जाइएगा कुम्हरार, याद रखिएगा। वहाँ जो है आप एक तरह से पाटलिपुत्रा कहिए, पाटलिपुत्रा जो है फेमस है, जो कि राजप्रसाद से संबंधित है, तो कुम्हरार से, कुम्हरार चले जाइए, पटना में है, वहाँ जो है मौर्य वंश से संबंधित है। अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का उल्लेख है? तो तेरहवां शिलालेख की बात करता है, तेरहवां शिलालेख की बात करता है, उसमें जो है शिलालेख की बात करता है कलिंग युद्ध। चलेगा, तंजौर में स्थित राजा राजेश्वर मंदिर किस वस्तु कला का सर्वोत्कृष्ट कहिए, सर्वोत्कृष्ट नमूना है? तो चोल है, याद रखिएगा। तंजौर में राजा राजेश्वर मंदिर है जो कि चोल से संबंधित है, जो कि चोल ने बनवाया था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि दाग और हुलिया का प्रथा जो है किसने प्रारंभ की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने दाग देने की बात की थी, प्रथा चालू किया था कि दाग दीजिए, और अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किया था। अंग्रेज यात्री विलियम्स हॉकिंस किस मुगल सम्राट के समय में भारत आया था? तो जहांगीर के समय में आया था, याद रखिएगा, विलियम हॉकिंस। इक्तादारी प्रथा जो है किसने प्रारंभ की थी? तो इल्तुतमिश ने किया था, याद रखिएगा।
महाभारत के फारसी अनुवाद का नाम क्या था? रजनामा है, याद रखेंगे। विजय नगर साम्राज्य के राजा कृष्णदेव राय के समकालीन मुगल शासक कौन था? तो याद रखिएगा बाबर था, याद रखेंगे मुगल साम्राज्य का, याद रखेंगे, ये आप जानते हैं। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक किसे, मतलब किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, याद रखिएगा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी। ये सब क्वेश्चन आप पढ़ चुके होंगे और इस क्वेश्चन पे आप जानते हैं कि क्वेश्चन पूछता है। बाबरनामा जो है तुर्की में लिखा गया था, याद रखिएगा, एक यही है जो कि तुर्की में लिखा गया था। प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904 में बात करते हैं, 1904 की बात करते हैं तो किस गवर्नर जनरल के समय में पारित हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन इस समय था, याद रखिएगा 1904 में, क्योंकि बंगाल विभाजन में भी लॉर्ड कर्जन का नाम आता है। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया के लेखक कौन है? तो जेम्स मिल है, याद रखिएगा। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया मतलब जेम्स मिल ने लिखा था। भारत में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? तो बंगाल गजट था। मैंने बाल गंगाधर पढ़ने जा रहा था, लेकिन बंगाल गजट के नाम से जाना जाता है पहला प्रकाशित जो था, याद रखिएगा। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था, याद रखिएगा। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, याद रखिएगा। तो आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है, भारत में अंग्रेजी शासनकाल का सबसे भयंकर अकाल किस किस शासन मतलब किस काल में पड़ा था? तो याद रखिएगा 1876 के काल में पड़ा था, याद रखिएगा 1876 से लेकर 1878 ईस्वी में पड़ा था, याद रखिएगा। तो भारत में अंग्रेजी शासनकाल जब था 1800 के लमसम में, उस समय भयानक अकाल पड़ा था जो कि छिहत्तर अठहत्तर बोला जाता है, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट होता है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आप जानते हैं 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था, जिसमें साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा भी लगा था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि ब्रिटिश भारत में ब्रिटिश भारत में किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों को पृथक करने का अधिकार दिया था? तो याद रखिए मार्लो मिंटो सुधार 1919 के तहत क्या हुआ था कि ये जो है मुस्लिम को पृथक करने का निर्वाचन शुरू किया गया था, याद रखिएगा मार्लो मिंटो 1919 के तहत। किस महिला समाज सुधारक को पंडित कहा गया था? तो याद रखिएगा रामाबाई को पंडित कहा गया था, रामाबाई को क्या कहा गया था? पंडित कहा गया था, याद रखिएगा। नील विद्रोह जो है कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा बंगाल में हुआ था, नील विद्रोह बंगाल से संबंधित है, याद रखिएगा। याद रखेंगे चंपारण सत्याग्रह अलग है, ठीक है, उसमें नील की खेती के लिए हुआ था, इसमें नील विद्रोह हुआ था, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है महारानी विक्टोरिया की घोषणा पत्र किस वर्ष आया था? तो अठारह सौ अंठावन ईस्वी में आया था, जब हमारा अठारह सौ जो है संतावन में क्रांति हुआ था उसके बाद। आगे चलेंगे 1904 ईस्वी में स्थापित अभिनव भारत क्या था? तो याद रखिए क्रांतिकारी गतिविधियों के संबंध में गुप्त संगठन था एक, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतिहास अतीत और एवं अतीत कहिए एवं और या वर्तमान कहिए के बीच अनंत वार्ता है, वार्ता है, याद रखिएगा। या किसने कहा है? ई एच कार ने कहा था। किसने कहा था? ई एच कार का नाम है, जो कि इतिहास जो है अतीत और वर्तमान को तो बताता ही है, आप जानते हैं, और इसका अनंत वार्ता है, कुछ भी सीमा नहीं है, ये कहने वाले ई एच कार हैं, याद रखिएगा, इनका नाम आता है। आगे सवाल बनता है कि भारत के लिए अकाल संहिता की सिफारिश किस आयोग द्वारा की गई थी? ये सवाल पूछता है और हमेशा पूछेगा, तो स्ट्रेची आयोग ने पूछा था, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल पूछता है मूक नायक समाचार पत्र से कौन संबंधित है? ठीक है, आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, मूक नायक समाचार पत्र के कौन संबंधित हैं? ठीक है, तो याद रखिए बी आर अंबेडकर, ये इंपॉर्टेंट है, बी वी आई क्वेश्चन है, याद रखिएगा, बी आर अंबेडकर ने लिखे थे, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा है? तो याद रखिएगा वेलेन, वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था, याद रखिएगा। चलिएगा इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, न्यू इंडिया याद रखिएगा, और कॉमनवेल्थ समाचार पत्र का जो है संबंध किससे है? एनिमेशन से है। ओ, इस क्वेश्चन को मैंने छोड़ दिया, यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से रखिए कि किस, आ, किसने तिलक को कहा था भारतीय असंतोष का जनक, तो कहने वाला सिरोल था, याद रखिएगा। तो वेलेंटाइन जो है नाम है उसका, और सिरोल ने कहा था तिलक को, बाल गंगाधर तिलक को, कि भारतीय असंतोष का जनक है। सोचिए, जब भारत के लिए भलाई करने वाले को ही बोल रहा है, सोचिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये सब तो पॉलिटिक्स है। न्यू इंडिया कॉमनवेल्थ समाचार पत्र तो मैंने बता दिया, एनिवेशन ने, याद रखिएगा, उनसे संबंधित है। अब चलते I T C Z, I T C Z जो है से क्या अभिप्राय है? तो अनंत, अनंत उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल आपसे पूछेगा, आगे सवाल क्या पूछेगा, राणा प्रताप सागर बांध जो है किस नदी पर बनाया गया है? तो चंबल नदी पर बनाया गया है, याद रखिएगा। आगे सवाल है साल, साल के वनों का सर्वाधिक भंडार कहाँ पाया जाता है? तो दूनी घाटी में पाया जाता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है कि मुश-, मुख्य सीमा जोर जो है M B T short form में बोलते हैं, किसको किसको अलग करता है? तो शिवालिका और लघु हिमालय को अलग करता है मुख्य सीमा जोर, याद रखेंगे। आगे सवाल आपसे वन लाइनर फिर है कि भारत में कोयला किस भौमिकी शैल समूह में पाए जाते हैं? तो गोंडवाना से पाए जाते हैं, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन अगर मेरा भारत का खनिज पढ़े होंगे तो इससे हूबहू क्वेश्चन यही पूछा था, याद रखिएगा। शैल समूह कौन है? तो गोंडवाना, याद रखिएगा। रोहतांग दर्रा जो है किन दो घाटियों से जोड़ता है? तो कुल, कुल्लू और स्पीति घटा जो है घाटी से जोड़ता है, याद रखिएगा। आगे सवाल नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है कि भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत जो ऋतु में वर्षा का मुख्य कारण क्या है? तो मुख्य कारण अगर आपसे पूछे तो पश्चिमी विक्षोभ बताइएगा। ये मैंने बहुत बार पढ़ा है, शीत ऋतु की बात करेगा तो पश्चिमी विक्षोभ बताएंगे, क्योंकि उत्तर पश्चिम की भाग की बात कर रहा है, ठीक है।
लेटराइट मृदा अधिकतम कहाँ पाई जाती है? कर्नाटक में। ये सारे क्वेश्चन मैं इंडियन ज्योग्राफी में अभी पढ़ा रहा हूँ, अगर जो नहीं देखे ना देख लीजिए, हंड्रेड परसेंट कोई भी एग्जाम में क्रैक कर सकते हैं। अभी तो मैं पढ़ा रहा हूँ जो है B S P H C L के तैयारी के लिए करवा रहा हूँ, लेकिन उसमें सारे बिहार एस एस सी हो कोई भी एग्जाम हो जरूर पूछता है मिट्टी से, आप जानते हैं। ठीक है, आगे सवाल पूछता है किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय कैंसर इंस्टीट्यूट स्थापित है? तो हरियाणा में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आपसे पूछेगा किस प्रथम बैंक के साथ भारतीय रेलवे ने अपनी टिकट वेबसाइट याद रखिएगा के माध्यम से बेचने के लिए समझौता किया है? तो आई सी आई सी आई बैंक द्वारा किया है, याद रखिएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है किस देश के नए संसद भवन निर्माण भारत द्वारा किया गया है? तो अफगानिस्तान के, याद रखिएगा। तो अफगानिस्तान का जो संसद बना है वह भारत की मदद से बना है, सहयोग से बना है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल बनता है कि कौन सा राज्य जो है देश के पहले भूमिगत जल सुरंग पथ निर्माण की आयोज जो है योजना बना रहा है? तो आंध्र प्रदेश बना रहा है, याद रखिएगा। अंदर जाइएगा पानी के अंदर, भूमिगत जमीन के अंदर। किस देश ने चीनी युआन को अपनी कानूनी मुद्रा घोषित किया है? तो जिम्बाब्वे ने घोषित कर दिया है, याद रखिएगा चीनी मुद्रा को, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि, कि किस <laughs> सॉरी स्पीड पढ़ने में क्या होता है ना कि हकला जाते हैं, सॉरी, चलिएगा फिर से ध्यान से पढ़ेंगे। किस देश ने डीएमपी सैटेलाइट स्थापित किया है? तो चीन ने डीएमपी सैटेलाइट किया जो है स्थापित किया है, डेम्पे बोल सकते हैं, डेम्पी बोल सकते हैं, याद रखिएगा। किस देश ने विश्व का पहला डेंगू वैक्सीन अनुमानित किया है? मैक्सिको ने अनुमान, अनुमोदित किया है, याद रखेंगे। परमाणिक नाभिकीय की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड का नाम आता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है भौतिक की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? तो क्वांटम मैकेनिक्स मैकेनिक्स ने करता है, याद रखिएगा। कौन सा गैस वायु को सबसे अधिक प्रदूषित करता है? कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अधिक प्रदूषित करता है। एंथ्रोफोबिया किसका डर है? तो याद रखिए पुष्पों का डर होता है, फूलों का डर होता है। जो फूल से डरते हैं उसे एंथ्रोफोबिया कहते हैं। लौंग किससे प्राप्त होता है? तो पुष्पकली से प्राप्त होता है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि कौन सा शरीर के संक्रमण से रक्षा करता है? डब्ल्यूबीसी करता है। पेडोलॉजी किस वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है? तो मिट्टी से है। पेडोलॉजी का अध्ययन करना है तो याद रखिएगा मिट्टी का अध्ययन करिएगा। चालक का वैद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है? तो ओम है, याद रखिएगा। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद क्या कहलाता है? तो क्रेब्स चक्र कहलाता है, याद रखिएगा।
जब जल नीले, जब जब लाल, नीले तथा हरे प्रकाश के पुंज एक स्थान पर पड़ते हैं तब प्रकाश का रंग हमेशा याद रखिएगा सफेद होगा, व्हाइट होगा, याद रखने की चीज है। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जल में कार्बन डाइऑक्साइड प्रभावित करने का करने पर बना सोडा वाटर कैसा होता है? तो अम्लीय प्राकृत का होता है, ये भी ध्यान रखेंगे। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिश्वेत रक्ता जिसे ल्यूनी ल्यूकीमिया कहते हैं, जिसे ल्यूकीमिया कहते हैं, को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला रेडियोधार्मिक समस्थानिक कौन सा है? तो कोबाल्ट सी सिक्सटी है, याद रखिएगा। तो कोबाल्ट होता है, याद रखिएगा। इस क्वेश्चन को देखिए, सफेद कीटट, कीटट बोलते हैं, कीटट एक महत्वपूर्ण कवक रोग है, किसका है? तो याद रखिएगा सरसों का है, ये ध्यान रखेंगे। आगे सवाल बनता है आपका कि लीवर जो है फ्लयूक किसके पीतविहीन में रहता है? तो याद रखिएगा भेड़ में रहता है, ये पीतविहीन रहता है, याद रखिए पीतविहीन रहता है मतलब पीत है ही नहीं ऐसे। याद रखिए भोजन के किस वर्ग में पीत, सॉरी लगातार होने के कारण, चलिए भोजन के किस वर्ग में प्रति यूनिट भार कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो वसा होता है, याद रखिएगा। खाने का सोडा जो है, खाने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate. खाने के सोडे को हम सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं, याद रखिएगा। पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर होते हैं। किसमें पीत का संचय होता है? तो पित्ताशय में होता है, आप जानते हैं। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का धीरे धीरे बनने की बीमारी होती है? तो विटामिन के का नाम आता है, आप जानते हैं विटामिन के में होता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, गृहस्थियों द्वारा खरीदी गई उपभोक्ता वस्तुओं तथा सेवाओं की औसत कीमतों को मापने वाला सूचांक कौन है? तो याद रखिएगा उपभोक्ता कीमत सूचांक है, ये ध्यान रखिएगा। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो उत्पादक और आय विधियों द्वारा किया जाता है। आगे सवाल अगर देखा जाए तो फाजिम, फाजिम किस प्रकार के दलीय व्यवस्था जो होते हैं में विश्वास करते हैं? तो जैसे ही फाजिम की बात होगी या दलीय व्यवस्था की बात होगी, विश्वास करने की बात होगी, तो एक दलीय पद्धति है जो कि हमारा एक दलीय व्यवस्था में विश्वास करवाता है। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क जो है, कंचनजंगा अगर राष्ट्रीय पार्क बोले तो सिक्किम में है, सिक्किम चले जाइए वहां आपको मिल जाएगा। आगे सवाल है कि भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? तो डी अल्मा अल्मीडा कहते हैं उसे, याद रखिएगा अल्मीडा था, डी अल्मीडा था पहला पुर्तगाली गवर्नर, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रचुर मात्रा में भूमिगत जल वाली और जल का खुला प्रवाह होने होने देने वाली चट्टानों को क्या कहते हैं? तो जलभर जल भित्ति कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परामर्श परामर्शदायी अधिकार जो है क्षेत्र के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय किस विधि के प्रश्न या जनत मतलब प्रश्न या जनता के लिए विशेष महत्व के तथ्य को परामर्श देता है? तो याद रखिएगा राष्ट्रपति द्वारा ये दिया जाता है, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितने समय जो है दिया जाता है? तो चौदह दिन दिए जाते हैं, फोर्टीन डेज दिए जाते हैं, याद रखिएगा। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल में कौन कौन होता है? तो याद रखिएगा सदन के दोनों सदन होंगे, याद रखिएगा संसद के दोनों सदन होंगे, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी होंगे, ये ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति के जब चुनना होगा। याद रखिएगा राष्ट्रीय मैदान मतलब सॉरी राष्ट्रीय बोल रहा हूँ, तटीय मैदानों और उत्तरी भारत के मैदानों में कौन सी उत्कृष्ट मृदा होती है? जलोढ़ मृदा। याद रखिए जलोढ़ मृदा हमारे भारत का सबसे जो है सबसे ज़्यादा मिलता है। जलोढ़ जलोढ़ मृदा जो है हमारे भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, याद रखिएगा। इसलिए पाया जाता है क्योंकि गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो है क्षेत्र है, इसलिए मिलता है, याद रखिएगा। और ये मैं पढ़ा चुका हूँ मिट्टी में, आठ प्रकार के जो मिट्टी है उसमें, याद रखिएगा। देश के छोटे किसान वैसे किसान जो को कहा जाता है जिसके पास जो है क्षेत्र जो होते हैं, जोते हुए क्षेत्र होते हैं, एक या दो हेक्टेयर में होते हैं, उसी को कहा जाता है। आगे सवाल है अठारह सौ चौवन, चौवन के ही 1854 से 1856 ईस्वी में क्रीमियन युद्ध हुआ था, किन के बीच लड़ा गया था? रूस और तुर्की के बीच ये युद्ध हुआ था, ये भी ध्यान रखना है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लास्ट सफर, सफर इसको लिखना चाहिए, सफर कर दिया है, एक प्रसिद्ध रिनेंस चित्रकारी जो है चित्रकारी है, याद रखिएगा, पेंटिंग है, याद रखेंगे। किसकी एक श्रेष्ठ कृति है? तो याद रखिएगा ये है <laughs> एक मिनट, ये है लियोनार्डो दा विंची के हैं, याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है बारह बारह मिहिर कौन थे? तो याद रखिए एक प्राचीन खगोलीय विद थे, याद रखिएगा, एस्ट्रोनॉमर थे, याद रखेंगे। आगे सवा, सवाल बनता है बिम्भ्रश विभ्रंश घाटी होते हैं, विभ्रंश घाटी ऐसे बोला जाता है। विभ्रंश घाटी बन, कहाँ बनता है? दो भ्रंशों के बीच को कहते हैं विभ्रंश घाटी। अफ्रीका में आशवाना डैम द्वारा बनाई गई झील कौन सा है? तो नासिर झील है, याद रखिएगा, अफ्रीका के द्वारा बनाया गया है। उच्चतम न्यायालय के कुल कितने न्यायाधीश हैं? चौंतीस न्यायाधीश होते हैं। बिंदुसार के शासनकाल के दौरान अशांति कहाँ थी? तो तक्षशिला में थी, याद रखिएगा। किसी नदी घाटी के चौड़े होने का कारण क्या है? तो पार्श्विक अपरदन है, भू संरक्षण है, याद रखिएगा। भारत का जीवमंडल रिजर्व नंद नंदा देवी जो है किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है, याद रखिएगा। किसी मरु क्षेत्र में मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो वनारोपण के कारण हो सकता है, वन रोपिए, वन को लगाइए और जो है मृदा अपरदन रुक सकता है।
देखिए ये सवाल जो है आप ध्यान से देखना होगा कि भारत में तेल की जो पहली जो हुई थी कहाँ स्थापित हुआ था। पहली जो तेल का जो है शोध हुआ था जो कि स्थापित किया था तेल का डिगबोई में। कहाँ? डिगबोई। डिगबोई कहाँ है? असम में है, याद रखिएगा। तो परिस परिष्करण शाला बोलते हैं इसे, याद रखिएगा। लेकिन डिगबोई में हुआ था, तेल का खोज भी हुआ था, आप जानते हैं, इसलिए फेमस है। गंधार कला किसका मिश्रण था? तो गंधार कला जो होता है वो याद रखिएगा मूर्ति कलाओं की भारतीय और यूनानी शैलियों शैलियों का मिश्रण था, इसी को गंधार कला कहा जाता है, याद रखिएगा। मोहम्मद गवना गवान जो है किसके राज्य में एक प्रसिद्ध वजीर और वकील था? तो याद रखिएगा बहमनी शासक के समय में मोहम्मद गवना नाम है, ग, गवान नाम है, ऐसे याद रखिएगा, जो कि वजीर और वकील था, याद रखिएगा। किसके शासनकाल में? बहमनी के शासनकाल में ये होता था, याद रखिएगा। दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा कौन सी है? रैंडम है, रैंडम, रेंड है, ऐसे रेंड बोलते हैं, याद रखिएगा। रैंडम भी बोला जाता है, रेंड बोल दीजिएगा। आगे सवाल है, भारत में चौदह प्रमुख बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था? तो 1969 में किया गया था, याद रखिएगा। 1969 में किया गया था, याद रखिएगा। शताब्दी एक्सप्रेस गाड़ी का नाम किसकी शतवर्षीय को संबोधित करता है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम आता है, याद रखिएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम आता है। एक रुपये के नोट किसके द्वारा जारी की जाते हैं? भारत सरकार द्वारा किया जाता है, आप जानते हैं। आगे सवाल बनता है कि कोलकाता और दिल्ली किसके द्वारा जुड़े हुए हैं? तो एन एच जो है एन एच टू के द्वारा जुड़ा हुआ है, याद रखिएगा, दिल्ली और कोलकाता। भारत का सबसे सूखा भाग कौन सा है? तो पश्चिम राजस्थान जो है सबसे सूखा है, रेगिस्तान ही रेगिस्तान मिलेगा। मुंबई हाई किससे संबंधित है? तो पेट्रोलियम से संबंधित है। और ये मैंने जो आज का अगर मेरा वीडियो देखे होंगे भारत का खनिज, उसमें ये मुंबई हाई का मैंने चर्चा किया है। आगे सवाल है कि भारत में दशमिक मुद्रा प्रणाली किस वर्ष शुरू हुआ? तो 1957 में हुआ था, याद रखिएगा। आगे सवाल है, भारत का कुल कितना भौगोलिक क्षेत्र वनभूमि है? तो तेईस प्रतिशत है। शब्द इन इनोलेंस इंसोलेंस सॉरी इंसोलेंस का अर्थ क्या है? तो आने वाली सौर विकिरण को इंसोलेंस कहते हैं, याद रखिएगा। टेरा रोसा एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है लाल भूभाग क्षेत्र को कहते हैं। आगे सवाल बनता है कि एक गोली टकराती है और एक अनुप्रस्थ घर्षणहीन मेज पर पड़े एक ठोस ब्लॉक में धंस जाती है, इस प्रक्रिया को कौन सी भौतिक राशि सुरक्षित करता है? तो केवल संवेग करता है, याद रखिएगा। एक पहाड़ी जो है, एक पहाड़ी पर चढ़ते हुए वाहन का ड्राइवर गियर का अनुपात क्या रखता है? तो एक के बराबर या उससे अधिक नहीं रख सक, उससे अधिक भी रखता है। आप खुद सोचिए ना, प्रैक्टिकल करके देखिए, ऊंचाई पे चढ़ाइए, एक गियर पर आराम से चढ़ेगा, तीन गियर चढ़ाइए नीचे गिर जाएगा, है ना। तो ये सब चीज़ आप आराम से कर सकते हैं। तारों को जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? श्रृंखला बंधन कहलाता है, याद रखिएगा। तारों को अगर जोड़ना चाहते हैं, कंप्यूटर में गणना करने के लिए कौन सा अवयव मुख्यतः उत्तरदायी होता है? तो आर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट कहा जाता है, जो कि इंपॉर्टेंट होता है। एमसीबी, एमसीबी आप लगाते हैं, जिसे लघु पथन कहते हैं हम लोग, एमसीबी घर में लगाते हैं हम लोग। के मामले में विद्युत की पूर्ति को कट, कट देता है, मतलब काट देता है, याद रखिएगा। किस सिद्धांत पर काम करता है? धारा, धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण करता है।
क्वेश्चन देखिए, सिंधु घाटी के लोग कैसे भोजन करते थे? तो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों करते थे। आगे सवाल पूछेगा, द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन कहाँ हुआ था? तो वैशाली में हुआ था। तृतीय बौद्ध सभा पूछे तो आप याद रखिएगा हमारा पाटलिपुत्रा में हुआ था। चौथा जम्मू कश्मीर में हुआ था। ठीक है, आगे चलेंगे, भारतीय नेपोलियन जो है किसे माना गया है? तो समुद्रगुप्त को माना जाता है, ये आप जानते हैं। समाहर्ता कौन था? तो एक याद रखिए महासंग्रामकर्ता को बोला जाता था, याद रखिएगा समाहर्ता। महमूद गजनवी ने अपना अंतिम सैन्य अभियान भारत पर कब किया? मतलब आक्रमण एक तरह से किया था, तो एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में किया था महमूद गजनवी ने। चलीसा ग्रुप, एक चलीसा ग्रुप चलता है, याद रखिएगा कि शक्ति को किसने तोड़ा? तो बलबन ने ये इस ग्रुप को तोड़ दिया था, याद रखिएगा। आगे सवाल है, किसने अपनी पराजय प्रजा सॉरी प्रजा में सॉरी किसने अपनी प्रजा में गंभीरता से भेदभाव और अन्याय को करने के प्रयास किए? तो और कोई नहीं, अकबर ने किया था, याद रखिएगा। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, मतलब 1529 में बात करते हैं, में किसने दक्षिण बिहार पर आक्रमण किया लेकिन शेर खां के द्वारा परास्त मतलब परास्त किया गया? तो याद रखिएगा नु, नुसरत नुसरत शाह को परास्त कर दिया गया था, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछेगा, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में ईस्वी में किया गया था। तो बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में क्या हुआ था? बक्सर का युद्ध हुआ था। तो देखिए सत्रह सौ चौंसठ याद है आपको बक्सर का युद्ध, और प्लासी का युद्ध होता है सत्रह सौ सत्तावन में, याद रखिएगा। तो याद हमेशा रखेंगे बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, जो कि बाईस अक्टूबर को, ये भी डेट आजकल पूछने लगा है, याद रखिएगा। किस घटना को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के मुस्लिम युद्ध के रूप में जाना जाता है? तो बहावी, वहाबी बोला जाता है, इसे वहाबी आंदोलन को बोला जाता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है, बंगाल विभाजन को किसके समय उलट दिया गया था? तो लॉर्ड हार्डिंग के समय में उलट दिया गया था बंगाल विभाजन को, याद रखिएगा। किस घटना ने गांधी जी को स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर दिया? तो रॉल रॉल्ट सॉरी रॉलेट एक्ट बोला जाता है इसे, याद रखिएगा, रॉलेट एक्ट बोला जाता है इसे। यहाँ पे रॉलेट अधिनियम कर दिया है, याद रखिएगा, यही जो है खड़ा कर दिया था, याद रखेंगे। ये अधिनियम बहुत ही मतलब कहिए कि खराब था। आगे सवाल बनता है 1946 पचास के दौरान संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो याद रखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। आप जानते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने हैं और राष्ट्रपति भी यही रहे हैं, याद रखिएगा। टाटा लॉ, टाटा जो लौह इस्पात है, याद रखिएगा, एवं इस्पात कंपनी की स्थापना सिंहभूम जिले के साकची में किस वर्ष हुआ था? तो 1907 में हुआ था, याद रखिएगा। 1907 में हुआ था। सिंहभूम कहाँ है? झारखंड का हिस्सा है, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है, भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के लिए लंबे वर्षों तक तपस्या और साधना जो है में कहाँ व्यतीत किए थे? तो गया में सबसे ज़्यादा किए थे। ज्ञान प्राप्ति इनको गया में हुआ था। ज्ञान गया के कहाँ? बोध गया में हुआ था, याद रखेंगे। पटना में वहाबी आंदोलन का महत्वपूर्ण नेता कौन थे? तो सैयद अहमद था, याद रखिएगा, सैयद अहमद था, याद रखिएगा। सैयद अहमद जो था पटना में वहाबी आंदोलन का महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभा रहा था। 11 अगस्त याद रखिएगा 1942 ईस्वी को पटना सचिवालय, मतलब ये सैयद अहमद जो थे, याद रखेंगे, वहाबी आंदोलन का नेता थे, महत्वपूर्ण नेता थे, जो कि पटना में भूमिका निभा रहे थे, याद रखेंगे। 11 अगस्त 1942 ईस्वी को पटना सचिवालय के पूर्वी गेट पर राष्ट्रीय झंडे को किसने फहराया? तो याद रखिए विद्यार्थियों ने फहराया था, ये याद रखिएगा। विद्यार्थियों ने कहाँ फहराया था? पूर्वी गेट पर राष्ट्रीय पटना सचिवालय के, याद रखिएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में गंडक परियोजना को प्रारंभ किसने किया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था, याद रखिएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में गंडक परियोजना को प्रारंभ किसने किया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। किसने एक अलग राज्य के रूप में बिहार की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो याद देखिए दीप नारायण सिंह ने किया था, याद रखेंगे। कौन किया था? दीप नारायण सिंह ने किया था। नील नदी जो है, नील नदी जो है किस महाद्वीप में प्रवाहित होती है? तो अफ्रीका में प्रवाहित होती है, याद रखिएगा। तो नील नदी जो है किस महाद्वीप में प्रवाहित होती है? तो अफ्रीका में प्रवाहित होती है। दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका में हुआ था, याद रखिएगा। तो दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका में स्थित है, ये भी ध्यान रखेंगे। यूरोप के रूढ़ प्रदेश का एक प्रमुख उद्यम क्या है? तो याद रखिएगा औद्योगिक उद्यम है, ये ध्यान रखेंगे। पाक जल डमरू जो है, डमरू मध्य जो है किसके मध्य है? तो भारत और श्रीलंका के मध्य है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा है, याद रखिएगा। अब तक में 3-4 से 5 बार तो इसी पेपर में हम कहेंगे कि मतलब 2000 हम पढ़ा रहे हैं 12 13 14 15, तो इसमें पूछ चुका है। और टोटल सोचिए 500 से ज़्यादा होगा, 1000 पार गया होगा। दंडकारण्य प्रदेश में कौन सा आय, जो अयस्क है निक्षेप मिलता है? तो लोहा मिलता है दंड करने में, याद रखेंगे। आगे सवाल है बिहार राज्य का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 2.8% है। अगर बिहार, मेरा बिहार का वीडियो देखे होंगे तो ज़रूर आप टिक लगाइएगा।
आम्र वर्षा क्या है? तो उत्तर पूर्वी बिहार के मानसून जो है पूर्व वर्षा को कहते हैं आम्र वर्षा। बिहार में रेल कोच फैक्ट्री का केंद्र कहाँ है? तो मोकामा में है, याद रखिएगा मोकामा, याद रखेंगे। कौन से राष्ट्रीय जो है, याद रखिए मोकामा झारखंड का हिस्सा हो गया, पहले के हिसाब से ये पूछ दिया होगा, ठीक है, रेल कोच है, याद रखेंगे। कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग N S thirty, N S thirty बोला जाता है, से जुड़ा हुआ है? तो बख्तियारपुर, पटना, आरा, ये सब जो है एन एस थर्टी जुड़ा हुआ है। संविधान के किस, किसे, संविधान के किसे भारत सरकार का प्रथम विधि आधिकारिक साझा, साझा जो है समझा जाता है? तो महान्यायवादी को समझा जाता है, याद रखिएगा। संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा गया है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 32 को, जो कि बी आर अंबेडकर कहे थे संविधान का। इसे चलिएगा तो याद रखेंगे संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसे सौंपता है? तो राष्ट्रपति को सौंपेगा। आगे फिर आर्टिकल है कि भारत, देखिए आर्टिकल मैं 1 से लेके 395 तक पूरा टोटल एक बार मैं ही वीडियो बना दूंगा, बस वो भी खान सर के बुक से, बस आपका सपोर्ट और सब्सक्राइब बना रहा तो चलेंगे। आगे चलते हैं कि भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद जो है कारखानों में बच्चों के नियोजन का प्रतिषेध करता है? तो अनुच्छेद चौबीस, ट्वेंटी फोर करता है, याद रखिएगा आर्टिकल 24 करता है। अगर बच्चे को अगर कारखानों में काम करेगा तो आप समझ जाइए उस पर केस हो सकता है। आगे चलेंगे, निर्वाचन आयुक्त को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है, याद रखेंगे। संवैधानिक सभा के संवैधानिक सलाहकार कहाँ थे? तो बी एन राव थे, याद रखिएगा। आगे सवाल है, कौन संसद के दोनों सदनों का संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करते हैं, लोकसभा का स्पीकर करते हैं दोनों सदन का बैठक, याद रखिएगा। संयुक्त बैठक की बात हो, याद रखेंगे, अगर ना हो तभी क्या बोलते हैं, ये करेंगे, कौन करेंगे? राष्ट्रपति कर सकते हैं, उपराष्ट्रपति कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। आगे सवाल है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना काल के लिए सेवा क्षेत्र की औसत लक्षित वृद्धि दर क्या है? तो 10% है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि भारत में किसके शासनकाल में रोलिंग प्लान प्रारंभ किया गया था? तो जनता पार्टी का शासनकाल में किया गया था। किस पंचवर्षीय योजना में तीव्र, तीव्रतर समपोषी तथा अधिक समावेशी विकास का दृष्टिकोण रखा गया है? तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना के तहत रखा गया है। भारत में कुल सड़क लंबाई में राष्ट्रीय राजमार्ग का प्रतिशत कितना है? तो 2.0% है, याद रखिएगा। आगे सवाल है, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो अली ब्रदर्स ने किया था, ये ध्यान रखेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में की गई थी, याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों है बताइएगा। पूर्ण स्वराज का डिमांड भी यहाँ हुआ था।
आगे चलेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कार्य जो समिति है में भारत छोड़ो प्रस्ताव कहाँ जो है कहाँ पारित हुआ था? तो वर्धा में हुआ था, जो कि राष्ट्रीय कांग्रेस हुआ था उस समय। तो 1942 में जो हुआ था भारतीय राष्ट्रीय मतलब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था उस समय, याद रखिए प्रस्ताव रखा गया था। कहाँ रखा गया था? वर्धा में, ठीक है, याद रखेंगे, जो कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो गया था, है ना, डेट हमेशा याद रखेंगे। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया? मतलब साइमन कमीशन वापस आओ, क्योंकि इसके सभी सदस्य अंग्रेज थे, इनमें भारतीयों का प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया था, मतलब भूमिका नहीं निभा सकते थे, इसमें आगे बढ़ के जो है अपनी भूमिका नहीं दे सकते हैं, याद रखिएगा। 1918 ईस्वी में अहमदाबाद मजदूर हड़ताल का नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिएगा एम के गांधी का नाम आता है, याद रखिएगा। आगे देखिए कि कम्युनल अवार्ड किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया है? तो लॉर्ड मैकडोनल्ड के द्वारा किया गया है, याद रखेंगे। आगे पूछता है प्रथम गोलमेज जो सम्मेलन हुआ था परिषद के समय इंग्लैंड के जो है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो रैम रैम रैमसेस रैमसेस मैकडोनल्ड का नाम आता है, याद रखिएगा। ठीक है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन जब आएगा तो मैकडोनल्ड को याद रखिएगा, रैमसेस मैकडोनल्ड को, लॉर्ड मैकडोनल्ड अलग हैं, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि भारत का पूर्ण स्वराज दिवस जो है सर्वप्रथम कब मनाया जाता है? तो देखिए 26 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को मनाते हैं, याद रखिएगा। सॉरी 1930 को, उन्नीस सौ उनतीस में ये डिमांड शुरू हो गया था, आप जानते ही थे क्योंकि जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, और इस समय याद रखिए पूर्ण स्वराज दिवस का जो है घोषित हो गया था 26 जनवरी 1930 को, याद रखिएगा। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिएगा रास बिहारी बोस ने की थी, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछेगा भारत में महात्मा गांधी ने अपना सत्याग्रह के तरीके का प्रथम प्रयोग कहाँ किए थे? तो याद रखिएगा चंपारण सत्याग्रह में, जो कि 1917 में शुरू किए थे। आगे सवाल आपसे पूछेगा उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? राहुल सत्य संकृत्यान ने किया था, संस्कृत्यान ने किए थे, याद रखिएगा। ठीक है, तो राहुल सांकृत्यायन बोलिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ी बारी आवाजों को इग्नोर करेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन जो है गया में हुआ था? मतलब गया बिहार में हुआ था, तो उन्नीस सौ बाईस में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, आगे पूछेगा 1931 में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन किसने किया? तो फूलन प्रसाद वर्मा का नाम आता है। उन्नीस सौ इकतीस में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ फूलन प्रसाद वर्मा का। उलगुल उलगुलान के रूप में ज्ञात ब्रिटिश के विरुद्ध जनता जनजातीय विद्रोह किसने संगठित किया? तो याद रखिए बिरसा मुंडा का नाम आता है, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है चंपारण कृषि कानून किस वर्ष पारित हुआ था? तो उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में पारित हुआ था, तो याद रखेंगे। बिहार के देशीय राज्य दरभंगा में उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो स्वामी विश्वानंद ने किए थे, आगे चलेंगे, एम आई आर सी में सी का संबंध जो है क्या है, कंप्यूटर से है, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है, तो कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस है, ये ध्यान रखिएगा। कौन सा स्थान जो है कंप्यूटर प्रोग्राम और डेटा संचालित करता है, तो स्टोरेज यूनिट का नाम आता है। आगे सवाल पूछेगा कौन सा तापक्रम का फ़ारेनहाइट सेंटीग्रेड दोनों स्केलों का मान समान होते हैं, तो माइनस चालीस डिग्री का होता है, याद रखिएगा समान होगा फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड का माइनस चालीस जो है होते हैं, समान होते हैं। सूचना की सबसे छोटी इकाई जिसे एक कंप्यूटर समझ सकता है और क्रिया कर, कर सकता है को क्या कहेंगे, बीट कहेंगे, याद रखिएगा। क्या कहेंगे, बीट कहते हैं। डेटा सूचना जो है, डेटा जिसे कहते हैं सूचना, कंप्यूटर में किस रूप में स्टोर की जाती है, तो फाइल के रूप में की जाती है, याद रखिएगा। तापक्रम की एस आई इकाई जो है क्या होता है, तो केल्विन होता है, याद रखिएगा। मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है भूख, प्यास और निद्रा का केंद्र है, तो हाइपोथैलेमस है, याद रखिएगा। क्या है, हाइपोथैलेमस है, याद रखेंगे। अति शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर तिया नहीं, तिना, तियान ही बोला जाता है। टू कहाँ है, कहाँ का है, तो चीन का है। जैसे तियान ही, जैसे चाइनीज भाषा लगता है वैसे ही याद रखिएगा चाइना का है। ई सहयोग परियोजना किसके द्वारा आरंभ की गई, तो आयकर विभाग द्वारा किया गया है। दिशा क्या है, तो दिशा अगर आपसे पूछे तो एक मोबाइल एप्लीकेशन जो बिहार में डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देता है। तो दिशा अगर पूछे, डायरेक्शन पूछे तो क्या बताइएगा, बिहार का एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो कि साक्षरता को बढ़ावा देता है। देखिए रामायण का अनुवाद जो है फारसी में करने वाला व्यक्ति का नाम अगर आपसे पूछे तो वदायूनी का नाम आता है, वदायूनी का नाम आता है, याद रखिएगा। भारतीय, एक मिनट क्वेश्चन कहीं और चला गया, एक मिनट, हाँ यहाँ पे चलिए इस जगह देखिए कि भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं, तो याद रखिए तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, जो कि मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, एक से तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, जो कि खान सर का बनाया हुआ पीडीएफ है, उसी को मैं पढ़ाने की कोशिश करूंगा। भारत संयुक्त राष्ट्र में कब शामिल हुआ था, तो याद रखिए उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था संयुक्त राष्ट्र संघ, याद रखेंगे संयुक्त राष्ट्र। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने जो है की थी, तो याद रखिएगा आगा खां का नाम आता है, जो कि किए थे, याद रखेंगे। W W F world wild life fund का प्रतीक क्या है, तो लाल पांडा का नाम आता है, याद रखिएगा, ठीक है, लाल पांडा का नाम आता है। आगे सवाल अगर आपसे पूछे तो भारत में बीमा क्षेत्र कौन सा नियंत्रित करता है, तो I R D A द्वारा नियंत्रित किया जाता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है, तो आप जानते हैं जैसे मौलिक कर्तव्य होगा इक्यावन ए आएगा, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे मौलिक कर्तव्य और जो है अगर संविधान संशोधन पूछे तो याद रखिएगा बयालीस माँ संविधान संशोधन 1976 जोड़ा गया है, याद रखिएगा, ऐसे जोड़ सकते हैं। भारत का उपग्रह प्रमोचन केंद्र कहाँ स्थित है? तो श्रीहरिकोटा में, जो कि आंध्र प्रदेश का हिस्सा है। स्वतंत्र पार्टी की जो है स्थापना किसने की थी? तो सी राजगोपालाचार्य का नाम आता है स्वतंत्र पार्टी की स्थापना करने में। किसमें? स्वतंत्र पार्टी की स्थापना करने में। समुद्र में बृहत ज्वार उठा कब उठता है? जब पूर्णिया अमावस्या, मतलब पूर्णिमा और अमावास्य, सॉरी लगातार बोलने के कारण हो जाता। देखिएगा ये जो समुद्र में बृहद जो ज्वार उठता है कब उठता है पूछता है आपसे, और ये हंड्रेड परसेंट पूछता है। तो पूर्णिमा के दिन उठेगा और अम अमावस के दिन उठेगा। कब? अमावस के दिन, अमावस की रात, याद है? इस तरह की स्टोरी आप सुनते होंगे सीरियल में, फिल्म में, है ना, भूतिया फिल्म तो ज़्यादा। तो याद रखिएगा पूर्णिमा और अमावस, अमावस, अमावस जो है के दिन क्या होता है, बृहद ज्वार उठते हैं, जब दोनों होंगे तभी, ठीक है। मतलब पूर्णिमा हो या अमावस्या हो, दोनों में उठता है। आंध्र प्रदेश का जो है बताइएगा क्लासिकल नृत्य क्या है? तो आंध्र प्रदेश का क्लासिकल नृत्य अगर आपसे पूछे ना, तो जैसे ही क्लासिकल नृत्य की बात करेगा तो हम चले जाएंगे कुचिपुड़ी में। कहाँ चले जाएंगे? कुचिपुड़ी में। साइलेंट वैली भारत के किस राज्य, किस राज्य में है? तो याद रखिएगा केरल में है, याद रखेंगे, ठीक है। सिंधु घाटी का कौन सा जो है एक स्थल है जो कि पाकिस्तान में है? तो हड़प्पा जो है आपका पाकिस्तान में है, मोहनजोदड़ो भी पाकिस्तान में है, ये भी नोट कर लीजिएगा। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया? देखिए दोबारा इसी क्वेश्चन इसी पेपर 2016 में पूछा है। सोचिए, उसमें सदस्यों के रूप में किसी भारतीय को शामिल नहीं किया था, इसलिए तो आंसर किसी भी जवाब हो सकते हैं, लेकिन पूछेगा एक ही क्वेश्चन जो कि आपको घुमाता है। आगे सवाल पूछता है कि सर, सर कार्यों जो है सरकारियां जो उपयोग का गठन किया गया था, विषय पर रिपोर्ट देने के लिए जो किया गया था वो क्या था? तो केंद्र राज्य संबंध थे, ये याद रखिएगा। सहकारी का मतलब होता है सरकारी का मतलब होता है। आगे सवाल आपसे पूछेगा ए जी ए में आर के, ठीक है, ए जी मार्क जो होता है क्या है? तो याद रखिएगा पदार्थों के लिए गुणवत्ता की गारंटी का मोहर होता है, याद रखिएगा, ठीक है, मार्क जो होता है ना, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि भारतीय संसद के अपर सदन को किस नाम से जानते हैं? अब देखिए अपर हो और लोअर हो, दो ही सदन होते हैं। तो निचले सदन को हम लोग लोकसभा और उच्च सदन को मतलब अपर सदन को हम लोग राज्यसभा कहते हैं। बस इतना इजी क्वेश्चन पूछा था। मल्टी ड्रग मल्टी ड्रग थेरेपी किसके संक्रमण हेतु होता है? तो कुष्ठ के कारण होता है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है, दूध के खट्टेपन के उपरांत दही बनना किसका उदाहरण है? तो याद रखिएगा परमेंटेशन का काम है, याद रखिएगा। परमेंटेशन का कारण कारण होता है, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है, जेट इंजन का कार्य जो है संचालन का सिद्धांत जो है किसका संरक्षण करता है? तो रेखीय संवेग का कारण होता है, याद रखेंगे। आगे पूछता है कि जब नमक को पानी में डाला जाता है तो इसका क्वथनांक क्या होता है? तो याद रखिए क्वथनांक इसका बढ़ जाएगा, हमेशा याद रखेंगे। अणु में इलेक्ट्रॉन का स्थिर परिक्रमा जो होता है पथ का विचार प्रथम बार किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो बोर के द्वारा किया गया था। ठीक है, पूछता है आम का जो है आम का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो कैरोटीन के कारण क्या होता है, आम हमारा पीला हो जाता है। विमान ईंधन क्या है जो जेट इंजन में इस्तेमाल होता है? तो पेट्रोल होता है, याद रखिए। विमान ईंधन मतलब पेट्रोल होता है, याद रखेंगे। सामान्य मानव में पाए जाने वाले गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो 46 होती है, याद रखिएगा। आगे सवाल है गैलेना, गैलेना किसका खनिज है? तो लेड का, शीशे का है, याद रखिएगा। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखेंगे। ठीक है, बाहरी आवाज को थोड़ा इग्नोर करते चलिएगा। सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय बिल, नाभिकीय संलयन यहाँ पे बोला जाता है, याद रखिए नाभिकीय संलयन होता है, याद रखिए। ठीक है, नाभिकीय संलयन होते हैं, सौर ऊर्जा से नाभिकीय संलयन से संबंधित है। नाभिकीय विखंडन किससे है? जानते हैं, परमाणु से संबंधित है, है ना, परमाणु से संबंधित है। आगे सवाल है पौधे एवं जानवर के लिए सार्वजनिक ऊर्जा मुद्रा जो है क्या है? तो याद रखिएगा एटीपी बोला जाता है, याद रखिएगा पौधे और जानवर के लिए। हीरे के सामान्य चमक का क्या कारण है? तो याद रखिएगा टोटल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होते हैं, याद रखिएगा चमक का कारण होता है। ठीक है, आगे सवाल आपसे पूछेगा शीशे के निक्षारण, शीशे के जो निक्षारण होते हैं में कौन से अम्ल का प्रयोग होता है? तो एच एफ के कारण होते हैं, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछेगा कि बैक्टीरिया की खोज पहले किसने की थी? तो याद रखिएगा ए बी ल्यूवेन हॉक ने किया था। याद रखेंगे जब ये सार संग्रह सारा खत्म हो जाएगा उसके बाद साइंस का स्पेशली एक चलेगा वन लाइनर जैसे चल रहा है इंडियन ज्योग्राफी, तो दो टाइम में चलेंगे क्योंकि आपको ये टाइम बता दिया जाएगा और 100% चलेगा। और जल्द ही छोटा एक वीडियो आने वाला है 2 से 3 मिनट, 4 से 5 मिनट में, जो कि आएगा। हमेशा सोच रहा हूँ एक सीरीज चला दूँ, जैसे कि जितने भी हमारे भारत के स्वतंत्रता संग्राम जो हैं, जैसे अठारह सौ सत्तावन से लड़े हैं, जो कि हमारे आज़ादी तक लड़े हैं, उनका मैं एक लिस्ट बनाते चल जाऊँ। ठीक है, तो एक छोटा सा वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो कि आपको सिर्फ वो कभी भी काम आ सकता है वन लाइनर के रूप में। ज़्यादा मैं उसमें लेक्चर नहीं दूंगा, सिर्फ उनकी जन्म, जन्म से मृत्यु तक का जो बीच का जो उनका दौर था वही मैं बताने जा रहा हूँ। तो अगर आप उसे एक वीडियो में डालूंगा, आप उसे लाइक और सब्सक्राइब करिएगा तो उसे मैं कंटिन्यू करता चला जाऊँगा कम समय में। ठीक है, याद रखिएगा सुरती मुर्रा, याद रखिएगा, जफ्फारबादी, मेहशांगा, ठीक है, मेहशाना, ठीक है, मेहशाना किस पशु की प्रजाति है? तो भैंस की, याद रखिएगा। मेहशाना हो या मुर्रा हो या सुरती हो, सुरती भी भैंस का नाम है, मुर्रा भी भैंस का है, और जफ्फारबादी और मेहशाना, मेहशाना जो है ये पशु जो प्रजाति है पूछेगा आपसे भैंस का है, याद रखिएगा। एटीएम का पूर्ण रूप अगर पूछे तो ऑटोमेटेड, ऑटोमेटेड टेलर मशीन बता दीजिएगा। ऑटोमेटिक ऐसे बोलते हैं, ऑटोमेटेड है यहाँ पे लिखा हुआ है तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन ही बताना है, याद रखेंगे। हमारे संविधान की व्याख्या के लिए अंतिम प्राधिकारी कौन होता है? तो भारत का उच्चतम न्यायालय। हम जानते हैं कि सबसे जो है अंतिम कौन है, कहाँ जाइएगा? उच्चतम न्यायालय में चले जाइएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? तो आप जानते हैं राष्ट्रीयकरण जो हुआ था उन्नीस सौ उनचास में हुआ था भारतीय रिजर्व का राष्ट्रीयकरण। सत्यजीत रे किस से संबंधित थे? तो याद रखिएगा फिल्म निर्देशक से। याद रखिएगा सत्यजीत रे पे बहुत सारे जो है, जैसे कि सत्यजीत रे क्या लिखे हैं, सत्यजीत रे क्या है, कौन है, इनके बारे में ज़रूर हम बता देंगे, क्योंकि ये इससे क्वेश्चन बिहार एसएससी हो या एसएससी हो, ये हंड्रेड परसेंट एक नए क्वेश्चन पुट करता है। हम देख रहे हैं अभी तक तो आप खुद देख रहे होंगे इतना प्रीवियस ईयर मैंने पढ़ाया, इस सब में सत्यजीत रे फिक्स है एक में, मतलब कोई भी एग्जाम में ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ इसमें, लेकिन हम अभी तक जितना भी देखे प्रीवियस ईयर में, तो अगर मान लीजिए साल में तो पक्का है कि कोई भी एग्जाम हो उसमें एक क्वेश्चन है, तो क्यों ना पढ़ लें, इसे स्टोरी के रूप में पढ़ लेंगे, है ना। प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? तो पाली पाठ में की गई थी, याद रखिएगा पाली भाषा में ही चला था, पाली पाठ में ही होगा। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन जो है कौन सा है? तो धान धान्यागार है, याद रखिएगा। मोहनजोदड़ो का स्नानागार भी है। देखिए सबसे बड़ा भवन की बात हो रही है, स्नानागार की बात नहीं हो रही है, याद रखिएगा। किससे सिंधु नदी का उद्गम होता है? तो किससे? तो कैलाश पर्वतमाला से सिंधु नदी आते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर मेरा नदी का देखे होंगे तो पक्का इसे याद रखेंगे। किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई नागरिक मूल्य अधिकारों को किसी भी उल्लंघन के लिए सीधे ही उच्चतम न्यायालय में मुकदमा कर सकता है? तो 32 याद रखिएगा, जिसे आत्मा कहा गया है, कौन कहे हैं? बी आर अंबेडकर जी कहें, याद रखेंगे। किस युद्ध के साथ भारत में ब्रिटिश को फ्रांसीसी चुनौती का अंत हुआ? तो याद रखिएगा वांडीवाशा, याद रखिएगा वांडीवाशा के युद्ध में हुआ था, याद रखेंगे। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तिरुवनंतपुरम में है, याद रखेंगे। तिरुवनंतपुरम कहाँ है आप कमेंट कीजिए, नहीं तो मैं तो बताता ही हूँ और नेक्स्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दूंगा, आप बताइएगा ज़रूर, तभी कमेंट करूंगा। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं वित्त आयोग की नियुक्ति, याद रखिएगा। संविधान का कौन सा भाग जो है राज्य नीति निर्देशक से संबंधित है? तो भाग चार है, और भाग चार ए में मूल कर्तव्य की बात करता है, याद रखिएगा।
अब 51 याद रखिएगा, 51 अगर बात करें तो नीति निर्देशक शब्द होता है। 51 ए में अगर अनुच्छेद की बात करें तो याद रखिएगा वो है मूल कर्तव्य, है ना। याद रखिएगा स्वर्णिम क्रांति, स्वर्णिम, स्वर्णिम जो क्रांति, क्रांति हुआ था किससे संबंधित है? तो उद्यान कृषि से संबंधित है, याद रखिएगा। भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज कौन है? अंग्रेजी जहाज कौन है? तो एलिजाबेथ है, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछता है भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन प्राधिकृत है? तो वित्त मंत्री है, याद रखिए। सिक्के जारी कौन करेगा? वित्त मंत्री। एक, एक, एक जो एक रुपये होते हैं, है ना। भारतीय संसद का अर्थ क्या है? तो राज्यसभा, लोकसभा और प्लस राष्ट्रपति, तीनों हैं, याद रखेंगे। तीनों नहीं है तो भारत संसद का अर्थ नहीं निकलेगा। सांप्रदायिक निर्वाचन वर्ग भारत में पहली बार किस वर्ष में आरंभ किया गया है? तो 1909 ईस्वी में किया गया है। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में किन दो राज्यों को गैर कांग्रेस मंत्रिमंडल थे? तो बंगाल और पंजाब थे, याद रखिएगा। आगे सवाल आपका बनता है, नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला मुस्लिम शाही कौन था? मतलब मुस्लिम दुष्ट कौन थे? यहाँ पे तो यही होगा ना, क्योंकि नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कौन किया, ठीक है। तो मुस्लिम जो था मोहम्मद बिन का वक्त, मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी का नाम आता है। खिलजी यहाँ पे तो है नहीं, मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी याद रखिएगा, तो बख्तियार जी हैं, याद रखेंगे। तो मोहम्मद बिन बख्तियार याद रखिएगा, खिलजी का नाम आता है जो कि नष्ट कर दिया था, याद रखेंगे, ठीक है। विश्व का एकमात्र प्लावी राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में है, याद रखेंगे। कोई अपने जो शब्द बोला मैंने, इस शब्द पे कोई अपने दिल पे ना लेंगे, क्योंकि ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बोला, बस क्रांतिकारी और जो है उस पर हम मैंने बोला था, ठीक है, इसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। विश्व का एकमात्र प्लावी राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में है, याद रखिएगा। वायुमंडल का सबसे नीचे नीचे का परत कौन सा है? तो याद रखिए क्षोभमंडल है। बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? तो बोध गया में हुआ था। बोध प्रबोध जो है बुद्ध, बोध गया, बोध गया। देखिए इस क्वेश्चन को दोबारा पूछा कि नहीं पूछा था कि सबसे ज्यादा वर्ष जो है ज्ञान की प्राप्ति के लिए बुद्ध भगवान कहाँ रखे? तो गया में था, था ना। ये इस क्वेश्चन का इसी क्वेश्चन में चेंज कर दिया है, प्रबोध कहाँ प्राप्त किए, मतलब ज्ञान कहाँ प्राप्त किए, तो बोध गया में, है कि नहीं। इसी क्वेश्चन को जैसे तैसे घुमा सकता है। कौन यंग इंडिया और हरिजन का संपादक थे? तो महात्मा गांधी थे, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन तीन बार से चार बार पूछ चुका है इसी में। भारत में सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है? तो पूर्व कोसी नहर है, जो कि हमारा सिंचाई के लिए जाना जाता है, कोसी, याद रखिएगा। दक्षिण ध्रुव की खोज किसने की थी? तो एडमन, एडमन ने किया था, एडमंडसन ने किया था, याद रखिएगा। आगे सवाल पूछेगा, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का एक कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो तीन वर्ष का होता है, याद रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर को हमेशा भूलिएगा मत, अब तीन वर्ष का होता है, पाँच वर्ष का नहीं होता, याद रखिएगा। कुंडल कुलम नाभिकीय बिजली संयंत्र जो है, संयंत्र जो है किस विदेशी राष्ट्रीय राष्ट्र के सहयोग से हुआ है? तो रूस के सहयोग से हुआ है, कुंडल, कुंडल कुलम, याद रखिएगा।
आगे सवाल पूछता है जीएसटी का अर्थ क्या है? तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स को बोला जाता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन था। जीका वायरस जो है मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? दिमाग को। याद रखिए जीका वायरस हो गया ना तो दिमाग आपका प्रभावित, मेरा प्रभावित, सबका हो सकता है, दिमाग खराब हो सकता है, इसलिए जीका वायरस से बच के रहिए। इसके बारे में जानना है तो यूट्यूब पे देख लीजिए। चलिए, पत्तों का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो क्लोरोफिल के कारण हो जाता है, याद रखेंगे। ओजोन परत के न होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश करती है? पराबैंगनी किरणें प्रवेश करती है। घेंगा गंग गलगंड कहते हैं घेंगा को किसकी कमी से होती है? तो आयोडीन की कमी से हो जाता है, याद रखिएगा। टीका वैक्सीन याद रखिएगा का आविष्कार किसने किया था? तो एडवर्ड जेनर ने किया था टीका का, याद रखेंगे। स्थिर विद्युत अपक्षेपित किसके नियंत्रण में काम आते हैं? तो याद रखिए वायुमंडल, वायुमंडल याद रखिएगा, बारिश हो रही है, आनंद लीजिए। वायु प्रदूषण में शहद का मक्खी का विष क्या है? तो याद रखिए प्रोटीन है। शहद की मक्खी का विष जो होता है, विष मतलब मधुमक्खी का मध जो है प्रोटीन के काम आता है ना। खाना पकाने का तेल बनस वनस्पति घी में किस प्रकार द्वारा बदला जाता है? तो याद रखिए हाइड्रोजनीकरण के द्वारा बदला जाता है। बिजली के बल में क्या भरा जाता है? तो आर्गन भरा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, ऑर्गन भरा जाता है। आगे सवाल बनता है कि सीमेंट बनाने के लिए किसके मिश्रण को खूब तप्त किया जाता है? तो चूना पत्थर और मृतका को किया जाता है। निद्रालु व्याधि रोग जो है क्या होता है? मतलब हमेशा सोते रहिए, उसके कौन सी बीमारी के कारण होता है, किसके काटने से होता है? याद रखिएगा सीसी मक्खी के काटने से हो जाता है, ठीक है। आगे चलिए, आयोडीन आयोडोफॉर्मल आयोडोफॉर्मल जो है का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो याद रखिए प्रतिरोधी के कारण होता है, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछेगा श्वेत फुसफुस रोग जो है किसमें पाए जाते हैं? कागज उद्योग के कर्मचारियों में होते हैं, याद रखिएगा। पंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि क्या होगी? तो बढ़ेगी, याद रखिएगा समय अवधि जो है बढ़ेगा। बीटी बीज का संबंध किससे है? तो कपास से है, ये ध्यान रखिएगा। कैंसर के उपचार करने के लिए प्रयुक्त जो है क्या होता है तत्व कौन सा होता है? रेडॉन होते हैं, याद रखेंगे। रबड़ को रबड़ को वल वल्कनीत करने के लिए प्रयुक्त तत्व कौन सा है? सल्फर है। मोनोजाइट बालू में कौन सा खनिज पाए जाते हैं? थोरियम है। मानव रुधिर का पीएच मान 7.4 है, कहीं कहीं 5 दे देता है, याद रखिए 4 होता है। प्रकाशीय तंतु किस परिघटना पर आधारित है? पूर्व आंतरिक परिघटना, पूर्व आंतरिक परिवर्तन पर होते हैं। आगे सवाल पूछेगा पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। आगे सवाल पूछेगा किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है? तो विखंडन की जो है क्रिया के कारण होता है। और ये लास्ट क्वेश्चन और 2016 समाप्त हो गया। कांच प्रभाव प्रबलती कांच प्रबलती जो है प्लास्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है? तो रेशा कांच का प्रयोग करते हैं। तो आज ये खत्म हो गया आपका 2016। अब नेक्स्ट आने वाला है 2017, एक दिन बीच करके आएगा, क्योंकि आपके लिए एक दिन में आप पढ़ लीजिए 16 फिर 17 आ जाएंगे। स्पीड करके आप चाहें तो कभी भी वीडियो देख सकते हैं, अन्यथा आप जो जैसे चाहें वैसा देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा, आप हैं तभी हमें याद रखिएगा। थोड़ी सी इस वीडियो में थोड़ी बाहरी आवाज़ों को इग्नोर करना सीख जाइएगा प्लीज़। चलेंगे, जय हिंद, जय भारत।